तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Teach To Each YouTube channel में। और आज मैं आपकी मुलाकात कराने वाला हूं एसक्यूएल के टॉप 10 क्वेश्चन से, वो भी Intermediate Level पे। यानी कि अगर आप एसक्यूएल सीख रहे हैं या आप 50% एसक्यूएल सीख चुके हैं तो उस टाइम पे इंटरव्यू में आने वाले जो क्वेश्चन होते हैं आज मैं उनसे आपको रूबरू कराने वाला हूं। चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। तो देखिए, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है top 10 interview question for intermediate level. देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर मैं डेटाबेस में जाऊं तो यहां पे मैंने एक डेटाबेस बना रखा है एम्प्लॉय नाम से, जिसके अंदर एक टेबल है एम्प्लॉय इंफॉर्मेशन नाम से। और अगर मैं इसके कॉलम की बात करूं तो वो कुछ ऐसे दिखते हैं। लेकिन अगर आप देखना चाहते हैं कि इस पूरे टेबल में क्या-क्या डेटा डला हुआ है तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूं इस क्वेरी को रन करके। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एम्प्लॉय की ID, first name, last name, department, project, address, date of birth, उनसे जुड़ी डिटेल है। यानी कि एक, अगर मैं कहूँ तो एक कंपनी का डेटा है और उसमें कुछ एम्प्लॉय है जो काम करते हैं, उनका डिपार्टमेंट क्या है, उनका नेम क्या है, वो कहाँ रहते हैं, उनकी सैलरी कितना, उनका जेंडर क्या है, ये सभी चीजें यहाँ पे डली हुई है। तो आज हम इन सभी 10 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और देखेंगे ये कौन-कौन से प्रश्न है और इनके उत्तर देने की तैयारी करेंगे। तो प्रश्न है कि write a query to show all first name in capital and last name in small letter with alias. अब सबसे पहले आप समझिए, क्वेश्चन कह रहा है कि मुझे सारे रिकॉर्ड्स दिखाने हैं जिसमें फर्स्ट नेम कैपिटल में दिखाई दे और लास्ट नेम स्मॉल में, लेकिन वो भी एलियास के साथ। अब एलियास क्या होता है सबसे पहले ये समझ लीजिए। एलियास होता है रन टाइम पे दिया हुआ एक टेम्पररी नेम। अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं एलियास क्या होता है तो आप ऊपर दिया आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं कि एलियास असल में है क्या और किस तरीके से लिखे जाते हैं। यहाँ पे लिखा है फर्स्ट नेम और लास्ट नेम। अब देखिए फर्स्ट नेम और लास्ट नेम हमारे टेबल में किस नाम से है, वो है एफ नेम और एल नेम। तो हम यहाँ पे लिखते हैं एफ नेम और एल नेम। अब कहां से हमें लेने हैं, फ्रॉम हमारी टेबल का नाम है एम्प्लॉय इन्फो। ठीक है, अब हम इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे एग्जीक्यूट भी कर सकते हैं या हम इसका शॉर्टकट प्रेस कर सकते हैं कीबोर्ड से F5। तो पहले हम इससे देखते हैं कि क्या आउटपुट हमारा निकल के आ रहा है। देखिए हमारे रिकॉर्ड्स तो यहाँ पे आ गए हैं कि एफ नेम और एल नेम जो हमें चाहिए थे। अब हमें फर्स्ट नेम को कैपिटल में दिखाना है और लास्ट नेम को स्मॉल में। अब देखिए हमारे पास एसक्यूएल में कैपिटल में दिखाने के लिए एक फॉर्मूला है जिसका नाम है अपर। तो मैं इसे लिख लेता हूं और ब्रैकेट ओपन। अब ब्रैकेट ओपन में हमें क्या देना है, फर्स्ट नेम, जो कि हमने यहाँ पे ऑलरेडी लिखा है। तो अब हम क्या करेंगे, ब्रैकेट बंद कर देंगे। और स्मॉल कैरेक्टर दिखाने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, वो है लोअर नाम से।
हम वो लिखेंगे और ब्रैकेट ओपन कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे भी हमें एक्सप्रेशन देने हैं। एक्सप्रेशन का मतलब आप किस कॉलम पे से चाहते हैं, तो हम लास्ट नेम को लोअर में देखना चाहते हैं। मैं करता हूँ ब्रैकेट बंद। अब देखिए यहाँ से हमारे पास क्या रिजल्ट निकल के आ रहा है, मैं एग्जीक्यूट करता हूं तो आप जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं कि फर्स्ट नेम सभी कैपिटल में हो गए हैं और जो लास्ट नेम था वो स्मॉल में हो गया है। लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन और है कि यहाँ पे हमें एक एलियास क्रिएट करना है, मतलब कि आप देख रहे होंगे यहाँ पे ऊपर लिखा आ रहा है नो कॉलम नेम और नो कॉलम नेम। अब हमें पता नहीं चलेगा कि इसमें फर्स्ट नेम कौन सा है और लास्ट नेम कौन सा है, तो हम यहाँ पे अपनी मर्जी से एक नाम दे देंगे। अब एलियास जब भी आप देते हैं तो उसको आप इस तरीके से देते हैं कि जिस भी कॉलम पे आपको एक लिखना है उसके आगे आप एस लिख के उसका एक नाम दे देंगे। तो मैं देता हूं फर्स्ट नेम, करेक्ट, और इसी तरीके से सेकंड का दे देता हूं एज लास्ट नेम, ठीक है। अब ये क्रिएट हो गया दोनों के लिए एलियास। अब देखते हैं हम ये कैसा आउटपुट देता है। अब देखिए जो पहले नो कॉलम नेम लिख के आ रहा था वो फर्स्ट नेम लिख के आ रहा है, और लास्ट नेम के साथ भी यही है, वो पहले नो कॉलम पे लिख के आ रहा था लेकिन अब ये लास्ट नेम लिखा आ रहा है। तो पहली क्वेरी हमने यहाँ पे एग्जीक्यूट कर ली। अब हम चलते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन पे। तो देखिए सेकंड क्वेश्चन है कि write a query to show E I D यानी कि employee ID, first name, last name, whose first name start with A, यानी कि हमें एक ऐसी क्वेरी लिखनी है जहां पे एम्प्लॉय आईडी दिखे, फर्स्ट नेम दिखे, लास्ट नेम दिखे, लेकिन सिर्फ उनका जिनका फर्स्ट नेम ए से स्टार्ट हो रहा हो। अगर मैं नॉर्मल क्वेरी की बात करूं तो हम लिखते हैं select star from employee info यानी कि टेबल का नेम, और इसको सेलेक्ट करके एग्जीक्यूट करते हैं। यहां पे हम पे सब कुछ आ गया, लेकिन हमें क्या चाहिए, सिर्फ ये तीन रिकॉर्ड। तो हम इन तीन रिकॉर्ड को यहां पे लिख लेंगे स्टार की जगह, जो कि हमारा E I D, then F name यानी कि फर्स्ट नेम, और बाद में है एल नेम यानी कि लास्ट नेम। अब ये यहां पे कह रहा है सिर्फ उन्हीं के जिनका नाम ए से शुरू हो रहा हो। तो हम क्या करेंगे, कंडीशन के लिए हम देते हैं वेयर, ठीक है, क्योंकि यहां पे हम एग्रीगेट फंक्शन के साथ नहीं काम कर रहे। अगर हम कर रहे होते तो बात अलग थी, लेकिन यहां पे कैरेक्टर के साथ काम कर रहे हैं तो हम लिखेंगे वेयर क्या, एफ नेम यानी कि फर्स्ट नेम हमारा ए हो। तो यहां पे एक ऑपरेटर है हमारे पास लाइक, ठीक है। देखिए अगर यहां पे एक पूरा नाम होता, यानी कि मान लीजिए अगर हमें ढूंढना होता कि आदित्य है उसका नाम, तो हम इक्वल टू देके आदित्य लिख सकते थे, लेकिन यहां पे एक पैटर्न की बात कर रहा है, यानी कि जितने भी नाम है उनका नाम अगर ए से स्टार्ट हो रहा हो, यानी कि यहां अगर हम देखें तो एक आदित्य और एक अक्षय, अब इन दोनों के रिकॉर्ड आने चाहिए। तो ये एक स्पेसिफाइड पैटर्न है कि सिर्फ ए से उनका नाम स्टार्ट हो, तो उसके लिए हम लाइक ऑपरेटर यूज करते हैं। आप याद रखिएगा जब भी आपको एक स्पेसिफाइड पैटर्न के साथ काम करना पड़ेगा तो आप लाइक ऑपरेटर का यूज करेंगे। अब नाम एक स्ट्रिंग है तो हम इसको सिंगल सिंगल कोट के अंदर लिखेंगे, और किस तरीके से लिखेंगे वो देखिए। ये कह रहा है कि स्टार्ट ए हो, यानी कि ए और उसके बाद ये कुछ भी हो सकता है। कुछ भी का मतलब क्या होता है कि यहाँ पे एक आपके पास वाइल्ड कार्ड कैरेक्टर है परसेंट का, यहाँ पे परसेंट का मतलब होता है कुछ भी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिखा कि हमें employee ID, first name, last name employee info table से निकाल के दो, जहां पे फर्स्ट नेम स्टार्ट हो रहा हो ए से, भले उसके बाद कुछ भी हो, यानी कि परसेंट का साइन दे दिया। हम एग्जीक्यूट करते हैं तो आप देखिए यहाँ पे सिर्फ आदित्य और अक्षय के रिकॉर्ड आने चाहिए। देखिए यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आदित्य और अक्षय का ही नाम आया है, क्योंकि हमने जो क्वेरी लिखी थी वो ए से स्टार्ट करवाई थी और उसके बाद चाहे कुछ भी हो फर्स्ट नेम में। तो यहाँ पे हमारा सेकंड क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया है। हम चलते हैं नंबर थ्री क्वेश्चन पे। अब नंबर थ्री में है कि write a query to show first name, last name, department who are associated with project P three. इसका कहने का मतलब है कि एक ऐसी क्वेरी लिखिए जहां पे फर्स्ट नेम, लास्ट नेम और डिपार्टमेंट कॉलम दिखाइए जो कि पी थ्री प्रोजेक्ट से एसोसिएट हो, ठीक है। तो हम पहले क्वेरी को रन करवाते हैं और देखते हैं कि डेटा किस तरीके का है। अगर मैं यहाँ पे देखूं तो फर्स्ट नेम मिल जाएगा, लास्ट नेम मिल जाएगा, डिपार्टमेंट मिल जाएगा। उसके बाद ये कह रहा है कि जो प्रोजेक्ट है वो पी थ्री होना चाहिए। प्रोजेक्ट आप देखिए कहां पे है, ये रहा, ये हमारा प्रोजेक्ट है, यहाँ पे पी थ्री हो जिसका। तो मैं लिखता हूं यहाँ select F name first name, L name जो कि हमारा लास्ट नेम है, देन डिपार्टमेंट, ठीक है, फ्रॉम किस टेबल से, ईएमपी इन्फो टेबल से। अब देखिए यहां पे कंडीशन है कि जो प्रोजेक्ट है वो P3 होना चाहिए, यानी कि ये तीन रिकॉर्ड P3, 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 ठीक है। तो मैं लिखता हूं यहां पे कंडीशनली मैंने बताया था इससे पहले कि आपको वेयर क्लॉज का यूज करना पड़ेगा। अगर आप नहीं जानते कि वेयर क्लॉज कैसे यूज किया जाता है तो आई बटन पे आप जाके पूरी वीडियो देख सकते हैं वेयर क्लॉज को डिटेल में समझने के लिए, ठीक है। आते हम अपने क्वेश्चन में, तो हमारा प्रोजेक्ट होना चाहिए P3, तो हमारे कॉलम का नाम है प्रोजेक्ट, तो हम लिखेंगे वेयर प्रोजेक्ट, ठीक है। प्रोजेक्ट क्या हो, इक्वल टू P3, ठीक है। यहां पे एग्जैक्ट नेम है तो हम कुछ नहीं देंगे, सिंगल सिंगल कोट के अंदर P3 लिख देंगे क्योंकि एक स्ट्रिंग है। और मैंने सेलेक्ट करा और मैं इसे एग्जीक्यूट करता हूं तो यहां पे देखिए यही तीन रिकॉर्ड आ गए जहां पे प्रोजेक्ट P3 था। अब यहां पे हमें प्रोजेक्ट नहीं दिख रहा है कि ये P3 था या नहीं, तो हम क्या करेंगे, यहीं पे कॉमा देके प्रोजेक्ट को भी शो कर देंगे, ठीक है। इससे हमें आइडिया हो जाएगा कि हमारी क्वेरी सही है या नहीं। तो देखिए ये P3 प्रोजेक्ट वाले सारे रिकॉर्ड आ गए, तो ये क्वेरी भी हमारी सॉल्व हो गई। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पे। यहां पे हमारा क्वेश्चन है कि write a query to show all records where salary is more than two lakh, यानी कि हमें सारे के सारे यहाँ पे रिकॉर्ड दिखाने हैं जिनकी सैलरी दो लाख से ज्यादा हो। तो एक सिंपल सी क्वेरी हम यहाँ पे लिखते हैं, हमारे कॉलम का नाम है सैलरी, ठीक है। अगर मैं ऊपर वाली जनरल क्वेरी रन करूं तो देखिए हम यहाँ पे सैलरी देख रहे हैं और यहाँ पे हम देखें तो सबसे ज्यादा सैलरी चार लाख है और उसके बाद ढाई लाख और उसके बाद एटी फाइव थाउजेंड, यानी कि दो लाख से ऊपर हमारे पास यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो ही सैलरी है, चार लाख और ढाई लाख। तो इसके लिए हम एक क्वेरी लिखते हैं सेलेक्ट, और यहाँ पे हमें क्या करना है कि सारे ही फील्ड दिखाने हैं। तो मैं लिखता हूँ स्टार, जो कि डिनोट करता है कि जितने भी आपको कॉलम दिख रहे हैं वो सभी आएंगे, ठीक है।
Select star from table name employee info. अब यहाँ पे क्या है, लिखेंगे वेयर, क्या हमारी जो सैलरी हो वो 2 लाख से ज्यादा हो। तो मैं क्या करूंगा, सैलरी ग्रेटर देन 2 लाख। अब आप सोच रहे होंगे यहां पे मैंने इसको सिंगल सिंगल कोट में नहीं लिखा जिस तरीके से मैं पहले लिख रहा था सभी को, क्योंकि ये एक नंबर फॉर्म है। जो भी आपको स्ट्रिंग दिखाई देगा उस केस में आपको सिंगल सिंगल कोट लिखना है। जैसे कि अगर मैं डेट की बात करूं तो यहां तक कि डेट को भी हम एक टेक्स्ट फॉर्म मानते हैं। तो मैं भी सिंगल कोट को हटाता हूं और ये हमारी क्वेरी पूरी हो गई और मैं इसे रन करने की कोशिश करता हूं। तो देखिए यहाँ पे हमारे जो रिकॉर्ड्स आए हैं उसमें सैलरी 4 लाख और 2.5 लाख है, लेकिन उसके अलावा कोई भी नहीं है, क्योंकि हमने यहाँ पे क्वेरी दी थी कि 2 लाख से ज्यादा सैलरी वाले ही रिकॉर्ड हमें यहाँ पे चाहिए। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 4 सॉल्व हो गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे। यहाँ पे कह रहा है कि write a query to show all records where salary between 50,000 and 70,000। इससे पहले हमने बात करी थी कि हमारी सैलरी 2 लाख से ऊपर होनी चाहिए, लेकिन अब यहाँ पे है कि हमें ऐसी क्वेरी लिखनी है जहां पे सैलरी 50,000 से 70,000 हो, वो सारे के सारे हमें रिकॉर्ड यहाँ पे चाहिए। तो क्वेरी लिखना स्टार्ट करते हैं, select star from EMP employee information table. हमें सभी रिकॉर्ड चाहिए एम्प्लॉय इंफॉर्मेशन टेबल से, वेयर, यहाँ पे कंडीशन आ रही है तो वेयर सैलरी बिटवीन हो 50,000 एंड 70,000, ठीक है। तो वेयर सैलरी, अब जब भी आपको एक रेंज के साथ काम करना हो तो वहां पे आप एंड ऑपरेटर को यूज करेंगे, क्योंकि कि ये दोनों कंडीशन एक साथ रन होंगी। जैसे कि आप एक्सेल में यूज करते हैं, जब भी दो कंडीशन एक साथ फुलफिल हो वहां पे हम एंड ऑपरेटर का यूज करते हैं, तो यहां पे भी हम एंड ऑपरेटर का यूज करेंगे, करेक्ट। तो पहली कंडीशन हमारी ये है कि 50,000 से ज्यादा सैलरी होनी चाहिए, तो where salary greater than equal to 50,000, ठीक है। एंड क्योंकि साथ में हमें एक और बताना है कि salary less than equal to हो 70,000 से, ठीक है। तो यहां पे हमने इसको बोला है कि हमें एम्प्लॉय इंफॉर्मेशन से सभी कॉलम दो जहां पे सैलरी 50,000 से ज्यादा तो हो लेकिन 70,000 या 70,000 से कम होनी चाहिए, ठीक है। तो मैं इसे रन करता हूं तो देखिए यहां पे जो रिकॉर्ड्स आए हैं वो वही आए हैं जो 50,000 से 70,000 के बीच में है, यानी कि 65,000 और 70,000, क्योंकि हमने इक्वल टू दिया था तो 70,000 का रिकॉर्ड भी आ गया। लेकिन अगर मैं इक्वल टू ना देता तो आप देखेंगे कि ये 70,000 रिकॉर्ड हट जाएगा। ये देखिए, तो क्वेश्चन नंबर 5 भी हमारा सॉल्व हो गया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की ओर। Question number 6, write a query to show first name department records where city should be Hyderabad और केरल। अब इसमें ये कह रहा है कि हमें फर्स्ट नेम और डिपार्टमेंट दिखाना है, लेकिन जहां पे सिटी हैदराबाद हो सकती है या केरल, जबकि इससे पहले हमारे पास था कि 50,000 और 70,000 के बीच में होना चाहिए, वहां पे एंड था, यहां पे और है। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा और लिखते हैं हम select अब हमें यहाँ पे दिखाना है first name then department. Okay, department from employ information table से वेयर, जहां पे क्या सिटी। अब सिटी का जो है, अब देखिए सिटी को अगर मैं आपको दिखाऊं तो वो हमारा किस नाम से है, एड्रेस नाम से, करेक्ट। अब मैं लिखता हूं यहां पे एड्रेस। अब हमें यह देखना है कि वो हैदराबाद हो या केरल हो। तो पहली बात यह आती है कि यहां पे और ऑपरेटर का यूज तो होगा ही होगा, क्योंकि इन दोनों में से कुछ भी हो तो वो आ जाए। पहले हम देख लेते हैं, देखिए यहाँ पे हैदराबाद ये आ रहा और ये केरल है और ये हैदराबाद, ये तीन सिटी हैं जो कि या तो हैदराबाद है और केरल है। लेकिन अब ये आप यहाँ पे डायरेक्ट नहीं दे सकते, क्योंकि अगर आप देखेंगे तो ये हैदराबाद पूरा लिखा है, उसके बाद यहाँ पे तीन अक्षर लिखे हैं। देखिए आप ये भी सोच सकते हैं कि वेयर एड्रेस इक्वल टू, और ये स्ट्रिंग है तो हम इसे सिंगल कोट में लिख देंगे एच वाई डी, ठीक है। तो यहां से हमारा हैदराबाद निकल आएगा, लेकिन नहीं, ये यहां से निकल के नहीं आएगा, क्योंकि अगर मैं आपको दिखाऊं तो हैदराबाद पूरा लिखा है यहाँ पे, उसके बाद एच वाई डी लिखा है, तो ये एग्जैक्ट तो मैच नहीं कर रहा है, तो यहाँ पे इक्वल टू तो नहीं आएगा। लेकिन मैंने आपको पहले बताया था कि जब एक स्पेसिफाइड पैटर्न में काम करते हैं तो हम यूज करते हैं लाइक ऑपरेटर, ठीक है। तो मैं यहाँ पे यूज करता हूं लाइक। अब हमें हैदराबाद देना है। आप देखिए हैदराबाद का पैटर्न किस तरीके से है, मैं वो आपको बताता हूं। देखिए पहले तो हम सिंगल सिंगल कोट लिख लेते हैं। अब यहाँ पे देखिए एच वाई डी से पहले भी कुछ लिखा है और एच वाई डी के बाद भी अगर आप देखेंगे तो एक बंद ब्रैकेट यहाँ पे बना हुआ है। तो इसका मतलब हमें ये पता है कि हैदराबाद से पहले भी कुछ है और हैदराबाद के बाद भी कुछ है। तो मैंने आपको बताया था जब कुछ भी की बात होती है तो वहां पे हम परसेंट वाला साइन यूज करते हैं, जो कि हमने पहले क्वेश्चनों में भी किया था, ठीक है। तो एक परसेंट मैं यहां पे लगा दूंगा, देन मैं यूज करूंगा एच वाई डी, करेक्ट, और उसके बाद एक परसेंट का साइन और, यानी कि मैं इसे बता रहा हूं कि पैटर्न कुछ ऐसा होना चाहिए कि हैदराबाद से पहले भी कुछ हो सकता है और हैदराबाद के बाद भी कुछ हो सकता है, लेकिन एच वाई डी उसमें होना चाहिए। ये है हैदराबाद या केरल। तो एड्रेस में या लाइक ऑपरेटर के साथ हम यूज करेंगे और ऑपरेटर, करेक्ट, कि दोनों में से कोई एक भी हो तो भी हमारी कंडीशन फुलफिल हो जाएगी। तो मैं यहां लिखता हूं फिर से एड्रेस लाइक क्या केरल, तो इसमें भी हम देंगे परसेंट के आर एल और परसेंट। तो आप इस वाले पार्ट को ढंग से समझिएगा। सबसे पहली बात, हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं लाइक ऑपरेटर, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे हम स्पेसिफाइड पैटर्न की बात कर रहे हैं, एक एग्जैक्ट वर्ड की नहीं। दूसरी चीज, हैदराबाद या केरल दोनों में से कुछ भी एक हो सकता है, ठीक है। तो यहां पे हमने क्या किया, उसके लिए और ऑपरेटर का, जब भी दोनों में से कोई भी कंडीशन फुलफिल की बात आएगी तो हम यूज करेंगे और ऑपरेटर। मैं इसको रन करता हूं, अब देखिए यहाँ पे आपने देखा है कि तीन रिकॉर्ड आए हैं लेकिन यहाँ पे पता नहीं चल रहा है, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे कॉमा देता हूँ और यहाँ पे यूज करता हूँ एड्रेस, जिससे कि आपको दिखे कि जो भी हमारा रिकॉर्ड निकल के आया है वो केरल या हैदराबाद में से ही है। देखिए हैदराबाद और केरल, तो जो भी रिकॉर्ड आया है वो हमारे इन दोनों सिटी से ही आए हैं। तो क्वेश्चन नंबर 6 भी यहाँ सॉल्व हो गया। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 7 की। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ये क्वेश्चन हार्ड है। इसमें लिखा है कि write a query to show employee ID, first name, salary, where salary of an employee more than average salary. यहाँ पे हमें एम्प्लॉय आईडी शो कराना है, फर्स्ट नेम शो कराना है और सैलरी भी शो करानी है, लेकिन सिर्फ उन बंदों की जहां पे सैलरी एम्प्लॉय की एवरेज सैलरी से ज्यादा हो। तो उसके लिए हम सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि असल में हमारा डेटा कैसा है। तो देखिए सैलरी यहाँ पे आप देख रहे हैं चार लाख पैंसठ हजार, पिचासी हजार, सत्तर हजार और ढाई लाख। तो पहले सिंपल सिंपल लिखते हैं और देन इसको हम थोड़ा सा ट्रिकी करेंगे क्वेरी को, ये कैसे लिख सकते हैं। तो देखिए सेलेक्ट, तो हमें दिखाना है पहला column employee ID, then first name और देन सैलरी, करेक्ट। किस टेबल से? फ्रॉम एम्प्लॉय। तो देखिए चल तो हमारी सारे क्वेश्चनों में एक ही टेबल रही है, तो मैंने ये दिखा दिया। तो देखिए तीन हमारे पास कॉलम यहाँ पे निकल के आ गए जो हमें चाहिए थे। अब देखिए हमें यहाँ पे क्या करना है, सबसे पहले तो निकालनी है एवरेज सैलरी, करेक्ट। तो देखिए मैं आपको मर्ज करके बताऊंगा, ये सब क्वेरी का कॉन्सेप्ट है। तो आपको यहाँ पे नीचे लिखना है सेलेक्ट, यहाँ पे हमारे पास एक फॉर्मूला है एवीजी नाम से, जो कि एवरेज निकालने में हमारी मदद करेगा एसक्यूएल सर्वर मैनेजमेंट स्टूडियो में। मैं ब्रैकेट ओपन करता हूं, एक्सप्रेशन क्या है, यानी कि हम एवरेज किसकी निकाल रहे हैं, हम निकाल रहे हैं सैलरी की एवरेज, ठीक है। किस टेबल से? फ्रॉम एम्प्लॉय इंफॉर्मेशन टेबल से। तो ये मैं रन करता हूं, देखिए एवरेज सैलरी जो है वो है एक लाख चौहत्तर हजार रुपए, करेक्ट। ये हमारी एक एवरेज सैलरी आ गई, जितनी भी हमारी टोटल सैलरी थी उसका एक एवरेज सैलरी। अब यहाँ पे हमने दूसरा काम भी कर दिया कि एवरेज सैलरी निकालनी। अब हमें क्या करना है, हर सैलरी को कंपेयर कराना है एवरेज सैलरी से। हम कंपेयर कराने के लिए क्या करेंगे, पहली जो हमने क्वेरी लिखी थी उसके आगे हम लिखेंगे वेयर, ठीक है, salary greater than average salary from employee information table से, ठीक है। ये हमारी आउटर क्वेरी है और ये हमारी इनर क्वेरी है, तो इसको आपको ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा, अदरवाइज एरर आएगी। और इस क्वेरी को ढंग से पढ़ने के लिए मैं इसे ऊपर शिफ्ट करता हूं, ठीक है। तो अब हमने क्वेरी को किस तरीके से लिखा है कि हमें employee ID, first name, salary, employee information table से दीजिए, जहां पे वेयर सैलरी ग्रेटर देन हो एवरेज सैलरी से, ठीक है। अब इस पूरे को सेलेक्ट करके रन करते हैं। देखिए यहाँ पे दो ही रिकॉर्ड निकाल के आए हैं, क्योंकि एवरेज सैलरी हमें जो मैंने आपको बताई थी वो थी हमारी एक लाख चौहत्तर हजार, और एक लाख चौहत्तर हजार से यहाँ पे सिर्फ दो ही ऐसे रिकॉर्ड है जो कि ज्यादा है, एक है ढाई लाख और एक है चार लाख। तो ये क्वेरी थोड़ी अच्छी थी, तो अगर आपको समझ नहीं आ रही तो प्लीज इस वीडियो को देखते देखते इस क्वेश्चन को रन करने की कोशिश करें अपने लैपटॉप। तो Question 7 सॉल्व हो गया, तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पे। क्वेश्चन नंबर 8 भी बहुत बढ़िया है। इसमें लिखा है write a query to show the 5% of increment in salary as a new salary. तो फर्स्ट हमें क्या करना है, हमें 5% इंक्रीमेंट निकालना है सैलरी का, देन उसे प्लस करना है और उसका एक एलियास देना है न्यू सैलरी से। तो हम लिखते हैं सेलेक्ट सैलरी, ठीक है, यहां पे मैं सिर्फ सैलरी ले रहा हूं क्योंकि हमें और की जरूरत नहीं है, धीरे धीरे हम एड ऑन करते रहेंगे। Select salary from employee information table और मैं इसे करता हूं रन। तो देखिए सारी सैलरी यहां पे आ गई है। अब हमें क्या करना है, इसका 5% निकालना है पहले। तो देखिए सैलरी में हम जाते हैं, कॉमा देते हैं और एक नेक्स्ट कॉलम यहां पे डालते हैं सैलरी इनटू, ठीक है, सैलरी इनटू क्या 5%। आप ऐसे भी लिख सकते हैं और या आप इंटू 0.05 भी लिख सकते हैं, बात एक ही है, ठीक है। तो देखिए ये मैंने लिख दिया और मैं इसे रन करता हूं। तो आप अगर देख रहे होंगे कि अब हर सैलरी के आगे उसका 5% आ गया है। अगर मैं बात करूं कि 4 लाख का 5% कितना होता है तो वो होता है 20,000, जो कि आपको दिख रहा है, ठीक है। तो 5% हमने यहां पे निकाल लिया और उसका हम एक एलियास देते हैं एज इंक्रीमेंट, ठीक है, जिससे कि हमें ये पता चलता रहे क्योंकि सैलरी सैलरी के हमें एक और कॉलम भी ऐड करना होगा। मैं एक बार से रन करता हूं तो देखिए हमें पता चल रहा है कि ये सैलरी है और इतना इंक्रीमेंट हुआ है। अब हमें एक न्यू सैलरी करनी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, न्यू सैलरी को हमें दोनों को प्लस करना होगा। तो it means salary plus salary का 5% जो कि हमने पहले दिया है इंटू 0.05, और साथ में हमें क्या करना है कि उसका नाम देना है न्यू सैलरी। मैं इसे कॉपी कर लेता हूं और एलियास हम कैसे देखते हैं, एज लिखने के बाद अपना नाम देते हैं जो भी हमें रन टाइम पे चाहिए होता है। तो अब हम इस क्वेरी को रन करके देखते हैं। सैलरी सबसे पहले आ गई, उसके बाद उसका जो 5% इंक्रीमेंट था और देन उन दोनों को प्लस करके, यानी 4 लाख और 20,000 को प्लस करके जो न्यू सैलरी है वो है 4,50,000। तो क्वेश्चन नंबर 8 भी यहाँ पे हमारा सॉल्व हो चुका है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 9 पे। क्वेश्चन नंबर 9 है कि write a query to show employee first and last name who has lowest salary in all the records, यानी जिसकी सबसे कम सैलरी है उसका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम दिखाओ और साथ में हम सैलरी भी दिखाते हैं जिससे पता चले कि हाँ ये लोवेस्ट वन है, करेक्ट। तो देखिए यहां पे इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं, ठीक है। अब दो में से एक जो है वो बहुत हार्ड है जो कि एक एडवांस लेवल में पूछा जाता है, और अगर मैं नॉर्मली बात करूं तो वहां पे हम इसको टॉप कीवर्ड के साथ भी सॉल्व कर सकते हैं। वो कैसे करते हैं चलिए जानते हैं। तो सबसे पहले लिखते हैं सेलेक्ट, हमें क्या देना है यहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम, तो उसका नाम है एफ नेम और एल नेम, साथ में हम देते हैं सैलरी भी जिससे पता चल जाए, ठीक है। फ्रॉम किस टेबल से, एम्प्लॉय इन्फो टेबल से। तो पहले मैं इसे रन करता हूं, ये इतना पार्ट हमारा आ गया। अब अगर आप यहां पे देखेंगे तो मिनिमम सैलरी कौन सी है, 65,000, लेकिन आप मिनिमम यहां पे ब्रैकेट देके मिन लिख के यहां पे जो सैलरी है इस तरीके से आप इस फॉर्मूले को नहीं लिख सकते। तो आप अगर इस तरीके से लिखेंगे तो ये आपको एरर देगा, क्योंकि यहाँ पे आप एग्रीगेट फंक्शन यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पे इस तरीके से नहीं करना है, आपको क्या करना है देखिए मैं आपको बताता हूँ। तो आपको किस तरीके से लिखना है, देखिए आपने ये इतना कर दिया था, ठीक है, इसको हमने रन कर लिया था। अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे लोवेस्ट जो निकालनी है वो एक ट्रिक से निकालनी है। किस तरीके से, वो आपको यहाँ पे असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर करके करना पड़ेगा। तो अगर आपको ऑर्डर बाय क्लॉज के बारे में नहीं पता तो आई बटन पे मैंने इसका लिंक दे दिया है, आप इसको डिटेल में जान सकते हैं कि ऑर्डर बाय क्लॉज को कैसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं यूज कर रहा हूँ ऑर्डर बाय। अब ऑर्डर बाय क्लॉज किस लिए हम यूज करते हैं, जब भी हमको एक ऑर्डर में डेटा को शॉर्ट करना हो, वो असेंडिंग भी हो सकता है डिसेंडिंग भी। आपने ये तो कह दिया कि ऑर्डर बाय करना है, लेकिन किस कॉलम के बेस पे, तो वो है सैलरी, ठीक है। अब असेंडिंग या डिसेंडिंग, देखिए असेंडिंग अगर आपको करना है तो आपको लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप डिसेंडिंग देंगे तो आपको डीएससी लिखना होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम दिखाना चाहते हैं कि जो सबसे कम सैलरी है वो हमारे सबसे ऊपर आ जाए, तो मैं इसे असेंडिंग में शॉर्ट कर रहा हूँ और असेंडिंग आप लिखिए चाहे ना लिखिए, ये वर्क असेंडिंग में करेगा, ठीक है। तो मैं इसे रन करता हूँ तो देखिए अब जो सबसे कम सैलरी है वो सबसे ऊपर आ गई। तो अब मैं कुछ ऐसा करूं कि जिससे जो ये मेरा रिकॉर्ड है फर्स्ट वाला वो दिख जाए तो कैसा रहेगा। तो यहाँ पे इसके लिए बना हुआ है एक टॉप कीवर्ड, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिखूंगा टॉप वन, यानी कि पहला जो रिजल्ट है उसका first name last name salary दिख जाए एम्प्लॉय इंफॉर्मेशन टेबल से, और जिसमें ये डेटा शॉर्ट हो असेंडिंग ऑर्डर पे। मैं दिखाता हूं इसे आपको रन करके, ये देखिए तो जो मिनिमम सैलरी वाला रिकॉर्ड था उसका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम आपके पास आ गया है। और अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन और अपने आखिरी क्वेश्चन पे। आखिरी क्वेश्चन है कि write a query to show records in which department count of employee is more than one. यानी कि अगर मैं दिखाऊं आपको, अगर मैं क्वेरी रन करता हूं तो यहां पे हमें ऐसा डिपार्टमेंट दिखाना है कि जिसमें काउंट ऑफ एम्प्लॉय एक से ज्यादा हो। अब देखिए सबसे पहले आप डिपार्टमेंट कहाँ है, ये रहा। अब देखिए एचआर में दो हैं, सेल्स में एक है, एडमिन में एक है, अकाउंट में एक है। इसका मतलब अगर मैं क्वेरी लिखूं तो मेरा जो एचआर वाला रिजल्ट है वो निकल के आना चाहिए सिर्फ। अगर नहीं आ रहा तो समझो मेरी क्वेरी गलत है। तो मैं लिखता हूं यहां पे select star from employee information table, ठीक है। इससे हमारा सारा डेटा आ जाएगा। अब क्या करना है, हमें देखना है कि जो डिपार्टमेंट है उसका जो काउंट है वो एक से ज्यादा हो। तो इसके लिए देखिए हमें क्या यूज करेंगे, यहां पे हम यूज करेंगे सबसे पहले ग्रुप बाय। अब ग्रुप बाय क्या है अगर आप नहीं जानते तो आई बटन पे आप जाके देख सकते हैं डिटेल्ड में कि ग्रुप बाय जो फंक्शन है वो क्या काम करता है। तो देखिए मैं आपको शॉर्ट में बताता हूं ग्रुप बाय क्या करता है, समराइज करता है डेटा को जिस तरीके से एक्सेल में पाइवोट टेबल करती है। जैसे मान लीजिए अगर हम पाइवोट टेबल लगाते हैं तो दो हज़ार के सारे रिकॉर्डों का एक तरफ, दो हज़ार दो का एक तरफ, यानी एक पर्टिकुलर बेस पे वो समराइज करेगा। तो हम ग्रुप बाय करते हैं यहाँ पे सबसे पहले, ग्रुप बाय, अब ये ग्रुप बाय किस बेस पे करना है, हमें डिपार्टमेंट का काउंट चाहिए तो मैं डिपार्टमेंट लिखता हूं, ठीक है। अब इसके साथ हमें यह भी चेक करना है कि जो काउंट ऑफ एम्प्लॉय है वो 2 होना चाहिए, ठीक है। तो यहां पे देखिए अब आप यूज करेंगे हैविंग। अब अगर आप हैविंग क्लॉज के बारे में भी नहीं जानते तो आई बटन में मैं फिर से लिंक दे देता हूं, आप वहां पे जाके सीख लीजिएगा। मोस्टली हम कंडीशन में यूज करते हैं वेयर, लेकिन जब भी आप एग्रीगेट फंक्शन के साथ काम करेंगे तो आप हमेशा ग्रुप बाय के साथ हैविंग का यूज करेंगे, ठीक है। अब count of employ is more than 1 का मतलब है कि जहां पे भी डिपार्टमेंट 2 है वहां पे हमारा वहां आ जाना चाहिए। तो हैविंग डिपार्टमेंट, ठीक है, डिपार्टमेंट क्या उसका काउंट, करेक्ट, उसका काउंट जो है वो ग्रेटर देन 1 होना चाहिए। एक और चीज, यहां पे आपको कॉलम का नाम देना पड़ेगा जो भी आप यहां पे यूज कर रहे हैं हैविंग के बाद, करेक्ट। तो यहां पे मैं दे देता हूं डिपार्टमेंट, ठीक है, और यहां पे मैं दे देता हूं डिपार्टमेंट का काउंट भी, ओके, जिससे कि मुझे पता चले कि आउटपुट में डिपार्टमेंट निकल के तो आ रहा है लेकिन उसका काउंट कितना है, ठीक है, जिससे मैं पता चले कि हमारी क्वेरी ठीक है या नहीं। मैं रन करता हूं तो देखिए यहां पे लिखा है एच आर टू, तो देखिए यहां पे लिखा है डिपार्टमेंट एच आर और नंबर ऑफ कॉलम 2, यानी कि एच आर दो बार आ रहा है। मान लीजिए अगर मैं इसे इक्वल टू 1 कर देता, ठीक है, ये देखिए अब मैं इसे इक्वल टू 1 कर रहा हूं तो आप कुछ चेंज देखेंगे कि यहां पे एच आर नहीं आ रहा, उसके अलावा सारे आ रहे हैं, क्योंकि यहां पे इन सब का जो अवेलेबिलिटी है वो सिर्फ एक ही बार है। तो अभी हमारा जो क्वेश्चन था वो ग्रेटर देन 1 था, और यहां पे मैं इसका एक एलियास क्रिएट कर देता हूं एज काउंट ऑफ डीईपीटी, यानी काउंट ऑफ डिपार्टमेंट, ठीक है। मैं इसे रन करता हूं तो देखिए फिर से हमारा एचआर के आगे 2 लिखा आ गया और जो काउंट ऑफ डिपार्टमेंट है वो है 2। तो ये थे आज के हमारे 10 क्वेश्चन और मैंने आपको बताया कि ये 10 क्वेश्चन आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक और कमेंट भी कर सकते हैं और साथ में जो भी मैंने वीडियो में क्वेश्चन दिखाया उनको प्रैक्टिकल करने की कोशिश करें। इसके अलावा भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें लिख के दे सकते हैं।